ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है Baby Friendly Hospital Initiative, बोले तो bfhi। Class शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं हमारा preventive medicine in obstetric paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का अगला topic, that is baby friendly hospital initiative. अब भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है वाइवा के लिए भी और थ्योरी के लिए भी, पर बहुत छोटू सा प्यारा सा टॉपिक है। तो Baby Friendly Hospital Initiative जो था, ये एक इनिशिएटिव था, तो बट ऑब्वियसली किसने इनिशिएट किया था, तो डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ ने मिल के इनिशिएट किया था। और इनका मेन मकसद क्या था, इनका मेन मकसद ये था कि एक पॉलिसीज़ बनाई जाएं, किसको प्रमोट करने के लिए या सपोर्ट करने के लिए, ब्रेस्ट फीडिंग को प्रमोट और सपोर्ट करने के लिए Baby Friendly Hospital Initiatives की शुरुआत की गई थी डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ के द्वारा। इसमें मुख्यतः दस स्टेप होती हैं। हेल्थ हॉस्पिटल की पॉलिसीज़ होती हैं, उसमें स्टाफ की कॉम्पिटेंसी देखते हैं, एंटीनेटल जो प्रेग्नेंट मदर होती है उसको एडवाइस करते हैं, उसके बाद kangaroomothercare देते हैं, उसके बाद कैसे आपको ब्रेस्ट फीडिंग करानी है वो सिखाते हैं, उसके बाद सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग करानी चाहिए, माँ के दूध के अलावा कुछ नहीं देना चाहिए, ये सब बताते हैं। roomingin कराते हैं, भैया माँ और बच्चे के बीच में बॉन्ड हो सके, ब्रेस्ट फीडिंग जितनी जल्दी हो सके शुरू हो सके। रिस्पॉन्सिव फीडिंग या फिर breastfeedingondemand के बारे में बताते हैं, बॉटल फैट नहीं करना, क्यों नहीं करना, इनके बारे में जानकारी दी जाती है और डिस्चार्ज के समय सपोर्ट किया जाता है। तो ये मुख्यतः दस स्टेप होती हैं Baby Friendly Hospital Initiative की। शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो होती है Baby Friendly Hospital Initiative में, वो होती है हॉस्पिटल की policies. Baby Friendly Hospital Initiative के तहत सबसे पहली चीज़ जो शुरू की गई थी ना, that was international code of conduct of marketing के द्वारा किया गया था कि भाई साहब ब्रेस्ट मिल्क के सब्सटीट्यूट्स को बढ़ावा नहीं देना है। वो जो आते थे ना बचपन में अपन देखते थे सैरेलैक, फेरिक्स और ये सब कुछ, तो ब्रेस्ट मिल्क के सब्सटीट्यूट्स के तौर पे आपको इनको बढ़ावा नहीं देना है। ये पहला था। सेकंड थिंग is, पहली स्टेप के तहत कि भाई हर हॉस्पिटल में, मेडिकल कॉलेज में एक infant feeding policy, written infant feeding policy होनी चाहिए, जो आते जाते समय बच्चों की माओ को, फैमिलीज़ को दिखती रहे, आते जाते वो पढ़ सकें। उसके अलावा हर हॉस्पिटल के पास एक monitoring and data management system होना चाहिए, जिसके तहत वो सारी की सारी जानकारी रख सके और साझा कर सके बच्चों की। उसके अलावा ये हो गई आपकी पहली स्टेप। पहली स्टेप में क्या क्या था कि हॉस्पिटल से रिलेटेड था कि भैया पहली चीज़ तो आपको मार्केटिंग नहीं करनी है ब्रेस्ट मिल्क सब्सटीट्यूट्स की, दूसरी हर हॉस्पिटल में इन्फेंट फीडिंग पॉलिसीज होनी चाहिए, हर हॉस्पिटल के पास डेटा मैनेजमेंट सिस्टम और मॉनिटरिंग की सुविधा होनी चाहिए।
अब सेकंड स्टेप पे आते हैं। ये तो हो गई हॉस्पिटल की बात। अब हॉस्पिटल के अंदर कौन लोग काम करते हैं? हॉस्पिटल का स्टाफ। तो Baby Friendly Hospitalinitiative के तहत जो हॉस्पिटल का स्टाफ होता है ना, वो उसके पास पूरी की पूरी नॉलेज होनी चाहिए और उसके पास सारी स्किल्स होनी चाहिए या फिर वो स्किलफुल होना चाहिए, जिससे वो आगे जाके माओ जो लैक्टेटिंग मदर्स हैं उनको ब्रेस्ट फीडिंग के बारे में बता सके, ब्रेस्ट फीडिंग कैसे करना है वो सिखा सके, इन शॉर्ट सपोर्ट कर सके ब्रेस्ट फीडिंग को। समझ गए? तो सेकंड, पहला तो हॉस्पिटल के बारे में बता दिया, सेकंड हॉस्पिटल के स्टाफ के बारे में बता दिया। अब हॉस्पिटल में कौन आती हैं वो थर्ड स्टेप हो जाएगी कि भैया हॉस्पिटल में जो प्रेग्नेंट वुमेन्स आती हैं और उनकी फैमिलीज आती हैं, उनको भी हमारी जिम्मेदारी है कि सारी जानकारी देना कि क्या-क्या फ़ायदे होते हैं ब्रेस्ट फीडिंग कराने के और कराते रहने के। तो ये तो हो गई आपकी Baby Friendly Hospitalinitiative की थर्ड स्टेप कि जो भी आपके पास प्रेग्नेंट लेडी आएगी उसको आपको सारी जानकारी देनी है ब्रेस्ट फीडिंग से रिलेटेड, सारे फ़ायदे बताने हैं ये हमारी प्रेग्नेंट लेडी को। ठीक, ये हो गई आपकी थर्ड स्टेप। फिर भाई प्रेग्नेंट लेडी थी तो डिलीवरी भी हो जाएगी। तो फोर्थ स्टेप में जैसे ही डिलीवरी हो आपको ना स्किन टू स्किन कांटेक्ट या फिर kangaroomothercare, इसको हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम अलग से वीडियो में भी डिस्कस करेंगे। kangaroomothercare शुरू करानी है। kangaroomothercare क्या होता है? ये ऐसे स्किन टू स्किन कांटेक्ट कराते हैं और माँ को सिखाते हैं कि ऐसे ही रखना है ज़्यादातर बच्चे को। इससे होता क्या है, पहला तो बॉन्ड बनता है माँ और बच्चे के बीच में, दूसरा बच्चा हाइपोथर्मिया से बचता है, और तीसरा और सबसे इम्पोर्टेंट जिसके लिए Baby Friendly Hospitalinitiative में रखा गया है कि माँ जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी ब्रेस्ट फीडिंग शुरुआत कराएगी। अब ना आपसे वाई वाई पूछना जाता है जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी का मतलब तो बता दे भाई साहब कि कितनी जल्दी, तो वो होता है विद इन आधे घंटे आपको, विद इन आधे घंटे ऑफ डिलीवरी आपको ब्रेस्ट फीडिंग शुरू करानी है बच्चे की। समझ गए? तो that is skin to skin contact और kangaroomothercare. उसके बाद पांचवी स्टेप जो Baby Friendly Hospitalinitiative की होती है ना, वो होती है माँ को सिखाना कि भैया कैसे ब्रेस्ट फीडिंग की शुरुआत करनी है, कैसे उसको मेंटेन करके रखना है, क्या-क्या सही टेक्निक होती है बच्चे को पकड़ने की। ये देखो, एक हाथ जो होता है वो पीछे बच्चे के सर को सपोर्ट कर रहा होता है, नीचे से पूरा पकड़े रहते हैं। कैसे बच्चे को दूध पिलाना है, उसके बाद दूध पिलाने के बाद क्या करते हैं, उसके बाद दूध पिलाने के बाद उसको ऐसा अपराइट कंडीशन में रखते हैं बच्चे को, जिससे कि उसको बढ़िया डकार अकार आ जाए। ये सब कुछ सिखाते हैं जो नर्सिंग स्टाफ होता है, जो डॉक्टर्स होता है, वो सिखाते हैं। तो याद है हमारी सेकंड स्टेप क्या थी Baby Friendly Hospitalinitiative की? हमारी सेकंड स्टेप थी कि जो स्टाफ है हमारा, डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, वो स्किलफुल होना चाहिए और नॉलेजेबल होना चाहिए, जिससे कि वो सिखा सके जो नई नई लैक्टेटिंग मदर्स हैं उनको। तो वही चीज़ यहाँ काम आ रही है। अब देखो, आ, जितनी भी माँ बनी हैं, लैक्टेटिंग मदर्स हैं, वो सभी तो ऐसी हैं नहीं कि माँ के पेट से सीख के आई हैं कि कैसे बच्चे को दूध पिलाना है, कैसे उसको पकड़ना है। भैया फॉर एग्जांपल हमने पढ़ा था कि प्राइमी जो होती है, प्राइमी मतलब जो पहली बार माँ बनी है, उसको थोड़ी पता है कि कैसे माँ बच्चे को दूध पिलाना है, कैसे बच्चे को पकड़ना है। क्या उसको कोचिंग दी गई थी क्या? ज़्यादातर तो कोचिंग नहीं दी जाती है ना, और माँ के पेट से तो कोई सीख के नहीं आता है। तो सिखाना है, और सिखाने के लिए ही हमारी सेकेंड स्टेप काम आती है कि हमारा जो स्टाफ है वो स्किलफुल और नॉलेजेबल होना चाहिए, जिससे कि माँ को वो सिखा सके कैसे बच्चे को पकड़ना है, कैसे ब्रेस्ट फीडिंग कराना है, कैसे उसको ब्रेस्ट फीडिंग कराने के बाद ऐसे कंधे पे रख के पीठ में हल्की हल्की थप थप्पी देना है बच्चे को अपराइट पोजीशन में, जिससे उसको डकार आ सके। तो ये सारी चीज़ें सिखाते हैं। ये हो गई आपकी पांचवी स्टेप। फिर आती है छठवीं step, that is exclusive breast feeding. Baby friendly hospital initiative के तहत exclusivebreastfeeding को तवज्जो दी जाती है कि भाई साहब छः महीने तक बच्चे को माँ के दूध के अलावा और कुछ नहीं देना है। That is exclusivebreastfeeding. बस इसमें एक चीज़ है कि अगर मेडिकली इंडिकेटेड है तब तक, यानी कि अगर मान लो बच्चे को नियोनेटल जॉन्डिस है या कोई भी बीमारी है जिसके लिए बच्चे को दवाई देनी है, तो that is medically indicated कि अगर डॉक्टर बोलता है कि भैया ये दवाई दे देना पानी में घोल के या इस तरह का, तब दो आप पानी, वरना तो पानी या फ्लूइड्स भी नहीं देने हैं छः महीने तक, माँ के दूध के अलावा कुछ नहीं देना। ये लाइन क्यों लिखी? क्योंकि होता क्या है, ऐसा ना हो कि बच्चे माँ, डॉक्टर ने बोल दिया माँ से कि ये दवाई है, इसको पानी में घोल के दे दीजिएगा, लेकिन माँ बोले कि नहीं, Baby Friendly Hospital initiative के तहत कहा गया है मुझे बच्चे को एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग करानी है, कोई फूड और फ्लूइड नहीं देना है, मैं दवाई नहीं दूंगी। तो इसीलिए डॉक्टरों ने लिख दिया कि भैया अनटिल मेडिकली इंडिकेटेड आपको छः महीने तक माँ का दूध ही देना है, अगर डॉक्टर साहब बोले तो भैया दवाई दे देना, ठीक। तो that is आपका exclusivebreastfeeding. उसके बाद आता है अगेन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, roomingin. Viva में पूछा जाता है roomingin का मतलब क्या होता है। roomingin का मतलब होता है कि हर अस्पताल को ये प्रैक्टिस करनी चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी माँ और बच्चे को एक ही कमरे में रखना शुरू कर दिया जाए, जिससे 24 घंटे बच्चा माँ के सामने ही रहे हमेशा।
इससे बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहले तो भैया अगर roomingin करा दी, माँ और बच्चा एक ही कमरे में हैं, तो जब चाहे माँ बच्चे को दूध पिला सकती है, ब्रेस्ट फीडिंग को सपोर्ट हो जाएगा। उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, पुरानी पिक्चरों में और पुराने पेपर में आपने पढ़ा होगा, बच्चा चोरी हो गया, बच्चा चोरी हो गया, बच्चा चोरी हो गया। तो वो जो एनजाइटी होती है ना माँ के अंदर की, मेरा बच्चा कहाँ है, मेरा बच्चा कहाँ है, मेरा बच्चा कहाँ है, वो दूर हो जाती है। तो माँ के अंदर की एनजाइटी दूर हो जाती है और माँ जब चाहे तब बच्चे को दूध पिला सकती है। तो ये Baby Friendly Hospital initiative के तहत roomingin की प्रैक्टिस हर अस्पताल को करनी चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी माँ और बच्चे को एक ही कमरे में रखें और पूरे टाइम हमेशा साथ में रखें, ऐसी कोशिश करनी चाहिए। ठीक, उसके बाद आता है आ, कि एनकरेज करना चाहिए breastfeedingondemand को। अब ये breastfeedingondemand क्या होती है? breastfeedingondemand होती है कि भैया जो बच्चे होते हैं ना, छोटे-छोटे से एकदम न्यूबॉर्न होते हैं, अब उनको जब भूख लगेगी तो वो ऐसा तो बोलेंगे नहीं कि अरे मम्मी भूख लगी है यार, थोड़ा दूध दे दो यार, या mom I am hungry please give me some milk, ऐसा तो बोलेंगे नहीं। या बोलेंगे मम्मी मम्मी भूख लगी दूध चाहिए मुझे अभी, <laughs> ऐसा तो बोलेंगे नहीं ना, नए नए बच्चे हैं। तो ना वो एक स्पेसिफिक साउंड निकालते हैं, कूइंग कूइंग, जिसको कहते हैं कू कू करते हैं, मतलब एक स्पेसिफिक साउंड होता है, उम, उम, वो माओ को समझ में आना चाहिए कि हाँ भाई ये वाला साउंड निकाल रहा है, मतलब हमारा बच्चा भूखा है। और जैसे ही वो साउंड निकालना शुरू करे माँ को समझ में आने लगता है। आप 24 घंटे साथ में रखोगे तो ये समझ में आने लगता है, तो माँ उसको उठाती है और ब्रेस्ट फीड करा देती है, बच्चा भी खुश माँ भी खुश। तो ये चीज़ इनकरेज करनी चाहिए कि भैया ऐसे ऐसे आवाज़ निकालेगा बच्चा तो आप समझ जाइएगा कि ही और she is demanding for breast feed, तो हमको breastfeedingondemand को एनकरेज करना है। समझ गए? तो ये होती है breastfeedingondemand. ये वाइवा में आपसे पूछा जाता है तो आपको बताते आना चाहिए कि भैया स्पेसिफिक कूइंग साउंड निकालेगा जिससे कि माँ को समझ में आ जाए कि बच्चे को भूख लगी है। ठीक है, इसी को कहते हैं हम रिस्पॉन्सिव फीडिंग। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो baby friendly hospital initiative के तहत माओ को और उनकी फैमिलीज़ को सिखाना है कि भाई साहब क्या-क्या रिस्क होते हैं बॉटल फीडिंग के। याद रखना कि जितनी कोशिश हो सके हमको बॉटल फीडिंग की प्रैक्टिसेस को बंद करना है। आजकल तो ज़्यादातर बंद हो ही चुकी हैं कि भाई बॉटल फीडिंग हमको नहीं करानी है, क्योंकि इसके बहुत सारे रिस्क होते हैं इन्फेक्शंस होने के, बीमारियां होने के। तो ये सारी चीज़ें हमको माओ को बताना है थ्रू काउंसलिंग कि क्या फ़ायदे हैं ब्रेस्ट फीडिंग के और क्या नुकसान है बॉटल फीडिंग के। ठीक, तो ये तो हो गई आपकी नौवीं स्टेप।
ये सब कुछ करा लिया है। सबसे आखिरी में आपको भैया कोऑर्डिनेट करना है कि माँ का अच्छे से डिस्चार्ज हो जाए, और इनफैक्ट डिस्चार्ज होने के बाद भी जहाँ वो रहती हैं अगर वहाँ पे कम्युनिटी में उस ब्रेस्ट फीडिंग सपोर्ट ग्रुप्स हैं तो उनसे भी जाके मिलवा दें, जिससे कि वो भी इसको सिखाते रहें और सपोर्ट करते रहें कि भैया ब्रेस्ट फीडिंग कराते रहो, छः महीने तक एक्सक्लूसिवebreastfeeding, उसके बाद एटलीस्ट दो साल तक तो ब्रेस्ट फीडिंग को आपको कराना है। ये तो हो गई आपके टोटल दस step baby friendly hospital initiative की। इसके अलावा ना एक एमसीक्यू मेरे को मिला था अलग से, that was MFCI. MFCI baby friendly hospital initiative से मिलता जुलता शब्द था, इसलिए यहाँ पे डाल दिया, that is mother friendly child birth initiative. ये ना यूएसए में होता है, मगर क्योंकि ये baby Friendly Hospitalinitiative से मिलता जुलता वर्ड है इसलिए हमने यहाँ पे डाल दिया कि mother friendly child birth initiative नाम की भी एक चीज़ होती है, पर अपने यहाँ नहीं, ये यूएसए में होती है। ठीक, तो हमने जो दस स्टेप देखी वो दस स्टेप क्या थी, उनको याद कैसे रखेंगे वो हम देख लेते हैं। भाई ये जो दस स्टेप थी, सबसे पहली स्टेप क्या थी? सबसे पहली स्टेप तो हॉस्पिटल वाली थी। सेकंड स्टेप क्या थी? ये तो हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया पूरा का पूरा हॉस्पिटल। सेकंड स्टेप क्या थी? सेकंड स्टेप थी हॉस्पिटल में काम करने वाला स्टाफ, तो स्टाफ वाली थी। थर्ड स्टेप क्या थी? थर्ड स्टेप में थी कि भैया हॉस्पिटल में जो प्रेग्नेंट लेडी आती है उसके बारे में थी। ठीक है। फोर्थ स्टेप क्या थी? फोर्थ स्टेप थी भाई ये जो प्रेग्नेंट लेडी है अब इसने बच्चे को डिलीवर कर दिया है तो जितनी जल्दी हो सके kangaroomothercare कराई जाए। ये थी हमारी फोर्थ स्टेप। फिफ्थ स्टेप क्या थी? फिफ्थ स्टेप थी भैया kangaroomothercare तो करा रहे हैं, ब्रेस्ट फीडिंग करानी है, मगर कैसे करानी है ये सिखाना है, तो ये भी सिखा देगा हमारा स्टाफ जो है, जो सेकंड में था कि भैया स्टाफ स्किलफुल होना चाहिए। सिक्स स्टेप क्या थी? सिक्स स्टेप थी कि भैया ब्रेस्ट फीडिंग हमने सिखा तो दी, अब हमको उसको बताना है कि भैया exclusivebreastfeeding कराना है आपको, माँ के दूध के अलावा और कुछ नहीं देना है। तो ये देखो सिक्स स्टेप कौन सी है, exclusivebreastfeeding. तो exclusivebreastfeeding सिक्स मंथ तक करानी है। ठीक, अब exclusivebreastfeeding अगर आपको करानी है तो बट ऑब्वियसली माँ और बच्चे को एक साथ रखना पड़ेगा। तो सेवन स्टेप क्या थी, roomingin. एक कमरे में रखोगे तभी तो साथ में रखोगे, तभी तो दूध पिलाएगी पूरे टाइम। अब आपने roomingin भी करा दिया, एक ही कमरे में रख दिया, तो अब माँ जो है वो सुन पाएगी कि भाई बच्चा जो है कब दूध मांग रहा है, तो that is breastfeedingondemand. और आपने breastfeedingondemand के बारे में भी सिखा दिया, तो आप सिखा दो कि भैया जो बॉटल फेड बेबीज़ होते हैं वो नहीं, उनको इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। तो नौवीं step was breastfeedingondemand, I mean bottle feeding के रिस्क। और दसवीं स्टेप में तो आपको डिस्चार्ज कराना है।
तो ये हो गई आपकी दस स्टेप। याद कैसे रखना है? पहला हॉस्पिटल, दूसरा हॉस्पिटल के अंदर का स्टाफ, तीसरा हॉस्पिटल में आती प्रेग्नेंट लेडी। अब प्रेग्नेंट लेडी का बच्चा आ जाएगा तो चौथे में बच्चा आ गया है तो kangaroomothercare करा दो। फिर पांचवें में kangaroomothercare करानी शुरू कर दी तो सिखा दो कि भैया कैसे करानी है ब्रेस्ट फीडिंग। अब आपने सिखा दिया तो उनको बोलो आप सिखा दिया है तो छः महीने तक यही करना, that is exclusivebreastfeeding। अब आपको exclusivebreastfeeding करानी है तो आपको एक ही कमरे में रखना पड़ेगा, तो that is roomingin. आपने एक ही कमरे में रख दिया है तो उसको सिखाओ कि भैया कौन सा cooing breast feeding, breastfeedingondemand वाला कौन सा स्पेसिफिक साउंड निकालता है वो सिखा दिया। अब आप सिखा ही रहे हो तो ये भी सिखा दो कि भैया बॉटल फेड नहीं कराना है, और आखिरी में डिस्चार्ज। तो ये दस स्टेप लाइन से एक कहानी के तौर पे आप याद रख सकते हो। ठीक, तो अगर मैं बात करूं सवाल की तो स्टार क्वेश्चन है भाई साहब कि आपको शॉर्ट नोट में breast baby friendly hospital initiative कई बार पूछा जा चुका है, तो आपको आना चाहिए। और इनफैक्ट आपको वेरी शॉर्ट नोट के तौर पे भी आ सकता है कि भाई इन्यूमरेट करो उसकी स्टेप्स, तो वो भी आनी चाहिए। अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो पहला तो क्वेश्चन वाइवा का ये होता है कि किसने शुरुआत कराई थी, और दूसरा वाइवा का क्वेश्चन किस चीज़ को सपोर्ट करने के लिए baby friendlyhospitalinitiative किया गया है, तो that is breast feeding को सपोर्ट करने के लिए। उसके बाद वाइवा के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हम अलग से वीडियो में भी करेंगे, that is kangaroomothercare क्या होता है, तो स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट करते हैं। अगला जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि भैया कब से शुरू करानी है आपको ब्रेस्ट फीडिंग, तो एज सुन एज पॉसिबल। कितना soon as possible, that is within half an hour of delivery आपको ब्रेस्ट फीडिंग शुरू करानी है। अगला वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, exclusivebreastfeeding क्या होती है, तो छः महीने तक माँ के दूध के अलावा कुछ नहीं। फिर roomingin, वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भाई साहब roomingin क्या होती है, तो वही माँ और बच्चे को चौबीस घंटे साथ में रखना है। एक और वाइवा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भैया breastfeedingondemand क्या होता है, तो breastfeedingondemand क्या होता है, स्पेसिफिक कू करके साउंड निकालता है तो माँ को समझ में आ जाना चाहिए कि भाई बच्चा भूखा है। ठीक, तो ये तो हो गए आपके वाइवा से रिलेटेड क्वेश्चंस। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे स्लाइड्स और नोट्स में, वो सभी पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो एक एमसीक्यू तो मेरे को ये मिला था कि भाई कब से शुरू करानी है ब्रेस्ट फीडिंग, तो एज सुन एज पॉसिबल। तो एज सुन एज पॉसिबल कितना सून, तो within half an hour of delivery. अगला एमसीक्यू मेरे को मिला था कि exclusivebreastfeeding क्या होता है, तो भैया छः महीने तक माँ के दूध के अलावा कुछ नहीं देना, फ्लूइड्स और फूड भी नहीं। roomingin पे भी मेरे को एमसीक्यू मिला था कि भाई क्या होता है, तो माँ और बच्चे को चौबीस घंटे साथ रखना। उसके अलावा exclusive breast feeding, sorry breastfeedingondemand पे भी एमसीक्यू आ चुका है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और एक छोटू सा एमसीक्यू।
जो Baby Friendly Hospital initiative से मिलता जुलता शब्द था that is mother friendly child birth initiative, तो जो कि यूएसए में करते हैं, उस पर भी मेरे को एमसीक्यू मिल चुका है। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको Baby Friendly Hospital initiative में पता ही होनी चाहिए। Thank you.